भारत के कर्नाटक राज्य में ओमिक्रॉन के दो मामले सामने आने के बाद लोगों की चिंता बढ़ गई है। हालांकि स्वास्थ्य मंत्रालय ने लोगों से न घबराने की अपील करते हुए सुरक्षा का पूरा ध्यान रखने की सलाह दी है। आइए जानते हैं भारत में ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीजों में कैसे लक्षण दिखाई दिए थे।
corona वायरस का नया ओमिक्रॉन वेरिएंट पूरी दुनिया में धीरे धीरे अपने पैर पसारने लगा है। कई देशों में पाबंदियों का दौर एक बार फिर शुरू हो गया है। भारत में भी इसके दो मामले सामने आने से हड़कंप मच गया है। ये दोनों मामले कर्नाटक में पाए गए हैं। हालांकि स्वास्थ्य मंत्रालय ने लोगों से न घबराने की अपील करते हुए सुरक्षा का पूरा ध्यान रखने की सलाह दी है। कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्री के सुधाकर के अनुसार ये दोनों मामले डेल्टा वेरिएंट से मैच नहीं कर रहे थे। केंद्र को इसी अनुसार सतर्क कर दिया गया था। उनमें से एक छियासठ साल का पुरुष है जो दक्षिण अफ्रीकी नागरिक है। वो 20 नवंबर को बेंगलुरु आया था, जहां उसका corona टेस्ट पॉजिटिव पाया गया। उसे एक होटल में आइसोलेट कर दिया गया। 23 नवंबर को उसका फिर से टेस्ट किया गया जो नेगेटिव आया। इसके बाद 27 नवंबर को वो दुबई के लिए रवाना हो गया। उसके संपर्क में आए सभी लोगों का टेस्ट नेगेटिव आया था। वहीं ओमिक्रॉन का दूसरा मामला 46 साल के एक डॉक्टर में पाया गया, जो एक सरकारी अस्पताल में काम करते हैं। इनकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री भी नहीं थी। 46 वर्षीय डॉक्टर ने बहुत अधिक थकान, कमजोरी और बुखार जैसे लक्षण दिखने के बाद इन्होंने अपना टेस्ट कराया, जो कि पॉजिटिव आया। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी सिटी वैल्यू कम थी, जिसके बाद उनका सैंपल लैब भेजा गया। इनके संपर्क में आए पांच लोगों का भी टेस्ट पॉजिटिव आया है। दक्षिण अफ्रीका के वैज्ञानिकों का भी कहना है कि इस वेरिएंट के लक्षण बहुत गंभीर नहीं है। हालांकि हल्के लक्षण होने की वजह से अधिकतर लोगों को इसका पता नहीं चल पाता और संक्रमण के आसानी से फैलने की संभावना रहती है। इसलिए अगर आपको इनमें से कोई भी लक्षण नजर आए तो अपना टेस्ट जरूर कराएं। nagpur से INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।